हलो दोस्त अपने कावद सुनी होगी टेंशन फिरी आरारसी ग्रूप डी एकजाम ना परिच्छा का टेंशन ना कटप्ट का डर पीटी में मेंनत करने की जरूरत नहीं जोब बीस अजार प्लस बेकेंशी की टर्म कहेंगे और विदार्ती बीस अजार से कम अगर इतना पर भी जोब नहीं लिए तो फिर अपने आप पर रोना आएगा बात किसकी चल लएए ओफिसल नोटीस तो आपने देखा ही होगा गुरूप डी का तो आपको समझ में आ जाएगा बात हम कर रहे हैं इस बार सीचिये के लिए और इस वीडियो से हमारी मतलब नही निकाले मैं लास्ट लाइन लिखा हूँ इसको याद रखना अगर इस बार आपने नोकरी नहीं लिया तो आपने आप पे नोकरी के लिए रोना आएगा क्योंकि जो कंडिडेट 12-4-2019 से पहले अपरेंटीस रेलवे में कर चुके हैं उनके लिए इसमें लगी हुई सारी ब डिसाइड कर लिजिए आपका सेलेक्शन होगा वो भी डिटेल में हम समझाएंगे इस वीडियो में कट अप क्वालिफाई होता है उसमें भी बोनस हंक मिल रहा है बोनस समझ गए होंगे 1 by 3 जो आपके CCA का एकजाम का है पीटी की आपकी जरूरत नहीं है पीटी होगा नहीं क्योंकि पीटी एक्जम्टेड है जोब आपने देखा है एक लाग तीनेजार में से 20,000 जोब CCA के लिए रख्षित है और कंडिडेट की बात करेंगे तो 20,000 से बहुत कम या उससे भी कम है उसमें से भी रेल्वे में पीटी उनको जरूब चाहिए कई लोग एलपी टेक्निसियन में भी है और कई लोग दूसरे और्गेनाइजेशन में भी है और रेल्वे के कई और सारी पोस्टों में हैं कुछ लोग तो एंटीपीसी में भी पार्टिसिपेट किये हैं और बहुत सारी लोग एक जाम अलग गलब दिये हैं यानि अगर कहें तो 32,000 में से लोग अगर हट गए किसी का येज निकल गया किसी का कुछ निकल गया तो टोटल 20,000 से कम कंडिडेट इसमें हैं उसमें से भी 32,000 में से बात करें तो जिनका डेट यहां कटफ है बारह तिन बारह चार 2019 उसके बाद वाले भी इसी में हैं तो समझ सकते हैं 20,000 से कम होंगे तो रोना तो आएगा आज और अगर इस बार सेलेक्शन हो गया तो आपके लिए कहिए कि ये बहुत बड़ी खुशकवरी है सारा डिटेल देखने के लिए देखिए हमने यहां पे अभी एक पोस्ट हमने क्रियेट किया है और ह हमेसा मैं करते रहता हूँ www.railwaylife.com पे यह मेरा वेपसाइट है वेपसाइट के होम पेज पे मैं हर दिन अपडेट देता हूँ जो अपडेट रेलवे या एससी या गौर्णमेंट जॉब से आता है यहां पे अपडेट मैंने दिया है RRC गुरूप D वाला जो आप रेलवे नोटीस यहां से देख लेंगे जिसमें बोल दिया है कि 12.04.2019 से पहले जिसका भी CCA कंप्लीट हो गया है वो अपना मार्स और CCA का मोडिफिकेशन लिंक अपडेट कर दे उसके बाद क्लिक हेर फोर मोडिफिकेशन लिंक के लिए है और हो सकता है इस क्लिक हेर सबी कंडिडेट को करना पड़ सकता है क्योंकि यहां पे मार्स का भी बात हो रहा है हलांकि मेरे पास लॉगिन की नहीं है इसलिए मैं पूरी डिटेल नहीं समझा सकता आपको कि उसमें लॉगिन होने के बाद क्या क्या दिख रहा है अगर आपकी CCA की मार्स जोननी है तो ये all candidates के लिए applicable होगा अब यहां पर all candidates के लिए applicable होगा तो CCA का marks जुड़ेगा लेकिन जो लोग CCA नहीं चुज किया है उनके लिए भी यहां पर link है 12-4 से अगर आपने पहले कर लिया है CCA तो यहां पर आप इस link का पर्योग कर सकते हैं उसके अलाबा CCA में एक और notice आया था जो आपका 19-3-2022 का है था उसके बाद उसकी एंडेंडिमेंड को रिजेंडम 4 और 5 आई थी उसमें क्या बोला गया था P.E.T. से एक्जम्टेड है और C.C.E. को 1-3 मार्स जो आपका उनका इंटरनल एक्जाम है उसका फाइनल में जूड़ेगा अब कुछ लोग बोले है 1-3 की अलग से जूड़ेगा तो देखिए मैं तो आप भी जानते हैं एक किलो मीटर अगर बोल दिया जाए अगर कोई बोलता है ना कि कोई ट्रेन 20 किलो मीटर प्रती आवर से जा रही है उसमें से 1-3 18 किलो मीटर पर आवर से जाती है तो बाद की बच्चे 2-3 कितने किलो मीट की स्पीड से चलेगा तो उसका एवरेज स्पीज 20 किलो मीटर आएगा तो समझ गये होंगा काने का मतलब अगर रेलवे कह रहा है सीसीय का 1-3 मार्क जूड़ेगा तो 2-3 उसनका किनका जूड़ेगा तो 2-3 जूड़ेगा आपका जो आप CBT देने जाएंगे ग्रूप D के उसका यह है पूरा कंबिनेशन और 2-3 और 1-3 को जोड़ेगे तो टोटल 1 आएगा मैतमेटिक्स में बता दू 1-3 प्लस 2-3 बराबर LCM लेंगे तो 3 और यहां से 1 और यहां से 2 यानि 3 बाटा 3 डिवाइडेर करेंगे तो पूरा मार्स आपका 1 है और वही आपका फाइनल स्क CCA का जूड़ेगा लेकिन 1-3 जूड़ने और 2-3 जूड़ने आपका एक्जाम से जूड़ने से मेरा मैंने जो बोला क्या बोला आपको कि एक्जाम का टेंसन नहीं यह कैसे खतम होगा तो देखिए कैसे खतम होगा मैं समझा रहा हूं 1-3 आपका CCA का है और CCA में स्कोर 60-80 होते हैं सबके 70 तो कॉमन सी है 80 भी होते हैं लोगों को हम माल लेते हैं किसी कंडिडेट का स्कोर 75 है ध्यान से देखिएगा कुछ समझेगा इस चैनल पर आए हैं तो कुछ समझेंगे तो आपका 75 अस्कोर है और 75 को 1 मने 75-1 बटा 3 यही होगा एक मिनिट में थोड़ा वाइ 70 है गुना 1 बटा 3 इसको करेंगे तो आपका स्कोर के आएगा 25 ध्यान देजेगा CBT 2 आपको देने जाना है CBT 2 नहीं CBT देने जाना है गुरूप D के आपको एकजाम होंगे 100 नंबर के कितने नंबर ला लेंगे आप कुछ तो लाएंगे कोई कहेगा कि मैं तो 20 लाओंगा क कोई कहेगा मैं तो 15 लाओंगा कोई कहेगे कि मैं तो 50-60 भी ला सकता कोई कहेंगे तो मैं 30 भी ला सकता हूं ऐसा होगा हम कहते हैं कि आपने 15 ही ला लिया 15 से तो हम हम उमिद नहीं करते कि CCA कंडिडेट इतने भी नहीं पहे हैं अच्छे कंडिडेट हैं कुछ लोग तो बहुत अच्छा कर सकते हैं और अच्छा से भी आसा कर सकते हैं और अच्छे जोब में भी है हम करते हैं कि 15 ला दिये, कितने कि ला दिये ए 15 और 15 का 2 बटा 3 कीजिएगा 3 गुना 3 दुना क्या होता है 3 पच्चे 15 और 5 दुना 10 आपके स्कोर कितने बने हैं आपके एकजाम में किसके एकजाम में जो आपने एकजाम दिया गुरूप डी के लिए उसमें आपके 10 नमबर आए और 25 नमबर आपके अप्रेंटिस में थे दोनों को जोड़ देते हैं 35 अगर आपके 35 नमबर आ गए यहां से ध्यान से देखिएगा मैं किवल 15 out of 100 की बात कर रहा हूं जो लिस्ट है इससे कम तो होगा ही नहीं हमें लगता है तब आपके स्कूर ब तो मैं और डाटा के लिए आऊंगा RRC WR Western Railway अहमादाबाद और सारे RRB में यही है डाटा रिपीट हुआ है तो इन डाटा को आप देखिएगा नीचे की तरह पाईएगा तो डॉक्मेंट वेरिपिकेशन के लिए एक जगा काटा पाया था लोगों का एक मिनिट मैं उस ड लाड़ी का टीम बनती है तो बारा बार इनका डॉक्मेंट वेरिपिकेशन हुआ है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस इगारा और इधर एक दो और आगे है इस लिए के बाद भी इसमें आप कट अप देखिएगा कट अप यहां से देखिए सीसीय हमें धुनना से देखिए यहां पर इसीय की बात करते हैं कि अगर कंडिदेट ओभी on से एसिआ और साथ एक देखिए से बिलों करते हैं इनका कट अफ गया था तीस जब उनको तो इनको करते हैung कोई पयंधित नहीं मिली थी कोई बेनिफित नहीं है तो मतलब आप समझ सकते हैं है के वल PT पास करना था उनको कोई बेनफित नहीं दिया गया Retain Examination में उस समय इनका cut-up इतना नीचे गया था तो जब हम आपको कह रहे हैं कि आपने 25 नमबर ला लिया 1 3rd का आपका CCA का और 10 नमबर भी अगर आपने 2 3rd में ला लिया आपका CBT2 का तो 35 होता है यानि आप UR ACST से है तो आपको 35 नमबर में तो यहाँ पे सेलेक्शन हो रहा है तो exam का tension है या नहीं है अब बच गए UR के लिए तो देखिए UR में 20-25 नमबर लाना किसी के लिए कोई बड़ी बात नहीं है और मैं बता दूँ कि बिना पड़े भी कोई जाएगा केवल गलत option नहीं करेगा ध्यान दीजेगा गलत option नहीं निगेटिव नहीं करके आएगा तो 25-30 नमबर अराम से आजाते हैं कोई इसमें confusion नहीं होता अगर 30 कोई ला लिया तो इसको 2 बटा 3 करेंगे तो यहां से 10 गुना 20 नमबर हो जाएगा और CCA का 25 प्लस 20 45 नमबर होता है और 45 नमबर में किसी की community का है तो आपका जोग पका है तो एक जाम का tension खतम एक चीज़ और यहां बता दूँ यहां के बाद देखिए 1st DB के बाद यहां पर एक मिनट इसको छोड़ा कर देता हूं 1st DB के बाद यहां 1st stage के DB के बाद 2nd, 3rd, 4th, 5th, 7th से देखे 10 तक कोई CCA का नमबर नहीं सो हो रहा है इसका मतलब यह नहीं सो चिए कि CCA को बुलाया नहीं इसका मतलब यह है कि इसके बाद कोई बच्चा ही नहीं उनको आगे बुलाने की जरूरत पड़े यानि जरूरत नहीं पड़ी कोई candidate ही नहीं eligible था कि 2nd DB में आ जाए तो हुआ क्या कोई candidate जरूरत ही नहीं पड़े तो हुआ क्या तो जो candidate qualify किये थे किस से नॉर्मल से उन कंडिडेटों को रेलवे ने अप्रूबल देखे CCA वाला सारा पोस्ट दे दिया जिसके कारण से नॉर्मल कंडिडेट का इसमें जॉब मिल गया तो कुछ लोग नॉर्मल कंडिडेटों वाला बोल ले हैं कि CCA वाले अपने कटेगरी में फाइड करेंगे तो हमारा क्या लोज है लोज तो कुछ नहीं है डाइरेक्ट रूप से लेकिन इन डाइरेक्ट रूप से लोज है कि CCA के कंडिडेट पिछली बार क्वालिफाई नहीं किये थे उनको या तो PT में फेल हो गए या CBT में ही फेल हो गए तो उनके जगा पे नॉर्मल कंडिडेट को CCA वाला पोस्ट दिया गया जितने सारे आगे की पोस्ट थी सारा पोस्ट फील कर दिया गया तो अब समझ गये तीन चार चीज़ें को हमने यहां पे डिसकस कर लिया है अब कुछ बच्चा है उसकी बात कर लेते हैं हमने यह भी बात कर लिया है बीस हेजार पलस जोब है क्योंकि टोटल वेकेंसी एक लाग तीन हेजार है इसका 20% CCA के लिए है और 20% एक सर्विसमें की है एक सर्विसमें की और 20% CCA की पोस्ट भी नॉर्मल को दे दिया गया था पिछली बार अप्रूबल लेने के बाद उसके बाद आप यहां पर कहें कि 20,000 से कम कंडिडेट है पीटी आपके जरूरत ही नहीं है कट अप हमने आपको इनलाइसिस करके दिखा दिया कि अगर आप कमुनिटी से हैं किस में? OBC में, AC में, ST में और आप रीटेन एक्जाम में 15 भी लाते हैं 100 में से तो आपकी जो 75 नंबर आपके CCA एक्जाम वाला है वो आपको क्वालिफाई कर देगा क्योंकि मिनिमुम क्वालिफाई OBC और AC के लिए 30 ST के लिए 25 और UR के लिए 40 है उतना नंबर आपने ला लिया तो आपके 15 नंबर आउट आउट डेढ़ सो आपका एक्जाम का टेंशन कतम, CVT2 का केंशन कतम यानि 15 हम अगर कहते हैं आपको या 20-30 नंबर कहते हैं 30 भी कहते हैं तो आपको एक्जाम का टेंशन लेना चाहिए या गुड प्रैक्टिस करनी चाहिए जहां भी बैटे हैं मस्ती करके पढ़िए ये 20 नंबर, 30 नंबर तो आई जाएंगे बस आपको निगेटीव नहीं करना है क्या नहीं करना है? निगेटीव स्कोर नहीं करना है जितना नंबर आ रहा है उतना आने दीजिए ये नहीं देखिए कि मैं पूरे एक्जाम में बैटा हूँ 100 के 100 कर दूँ वहां हो सकता है कि नेगेटीव में आपको लॉस्ट चल जाए तो इतनी सारी बाते बोलने के बाद इतनी सारी चीजे बताने के बाद आपको क्या लगता है टेंशन होना चाहिए या अगर टेंशन है तो समझ जाए इस बार नोपरी मिला नहीं तो हम से नहीं हमको देखिए यूटूफर को नहीं बोल सकते अपने आप पे रोन आएगा कि इतने मौकों को भी हमने अपने फाइदे में नहीं बुलाया और गॉर्मेंट जो हमें इंतजार कर रहा है इसको भी ग्रैप नहीं किया तो ये सीसीय स्पेशल वीडियो मैंने कोशिस किया है कि गुरूप डी के बारे में कोई तत्वे छोड़ा नहीं जाए और कोई ऐसा बात मैंने इसमें नहीं बोला है कि किसी को अनओफिसियल जैसा लगे जो डाटा पब्लिक में है उन सारी चीजों को हमने एक जगह ही कटा करके सारा चीज सजा के इसको आपके लिए लाया था थैंक्यू, धन्यवाद